हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Commerce Adda247 के प्लेटफॉर्म पे। और बच्चों आज हम लोग determinants में नेक्स्ट टॉपिक करने वाले हैं, that is we'll be learning about how to solve system of linear equations using matrix and determinants. याद है मैट्रिक्स की शुरुआत भी इसी टॉपिक से हुई थी कि मैट्रिक्स का कॉन्सेप्ट इवॉल्व कैसे हुआ होगा, और determinants का एंड भी इस टॉपिक से हो रहा है। अब बेटा सबसे इंपॉर्टेंट बात जो मेरे को आप लोगों को बतानी है, देखो ऐसे ना बहुत सारे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं जो आपकी एनसीईआरटी में अब नहीं है, मतलब वो डिलीटेड पोर्शन में, लेकिन कहीं ना कहीं यार मेरे को लगता है कि वो सब चीज़ें ना आप लोगों के लिए सीखनी बहुत इंपॉर्टेंट थी। अभी बहुत सारी प्रॉपर्टीज हैं determinants की जो अब एनसीईआरटी में नहीं इंक्लूडेड है, तो मैंने भी अपने सेशंस में उनको नहीं इंक्लूड किया। अब elementary row transformation, elementary column transformation बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हुआ करता था, बहुत अच्छे क्वेश्चन बनते थे इस पे, वो भी डिलीट कर दिया गया है। इनवर्स की कुछ प्रॉपर्टीज हैं बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट, वो भी नहीं है, मतलब उससे बेस्ड क्वेश्चंस भी नहीं आएँगे। लेकिन अगर आप लोग चाहते हो ये सब चीज़ें सीखना, मैंने इसलिए इंक्लूड नहीं किया, पहले मैं चाहता हूँ कि बेसिक एनसीईआरटी लेवल पे जो भी आपका अपडेटेड सिलेबस के हिसाब से आपको कंटेंट मिल जाए, ताकि आप स्कूल के हिसाब से अच्छे से पढ़ पाओ आपके जो भी इंटरनल exams होंगे। और अगर आप चाहते हो कि नहीं सर अब हमको थोड़ा सा अपग्रेडेड कंटेंट भी दे दो, तो आप मेरे को बता देना, मैं अलग से एक लेक्चर प्लान कर दूँगा जिसके अंदर जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स छूट गए हैं या फिर डिलीटेड पोर्शन में है वो कवर करवा दूँगा। अल्टीमेटली बेटा you have to learn all the important things, right? वो अगर बोर्ड में नहीं पूछी जाएँगी तो सीयूईटी में या फिर और भी कहीं आप एंट्रेंस एग्जाम में बैठते हो तो वहाँ पर काम आएँगी। तो इसलिए आपको यहाँ पे फुल फ्लेजेड प्रिपेयर कर सकूँ, इसलिए मैं आपको ये वाली बात बता रहा हूँ। चलो बच्चों आगे चलते हैं कॉन्सेप्ट की तरफ। तो सबसे पहले यार हम जब बात करते हैं इस टॉपिक की ना, तो हमारे सामने ना दो टर्म्स आती हैं, कंसिस्टेंट system और इनकंसिस्टेंट system. तो बेटा सबसे पहले किस system को हम लोग कंसिस्टेंट बोलते हैं और किस system को हम लोग इनकंसिस्टेंट बोलते हैं ये जान लो। कंसिस्टेंट system का मतलब होता है बेटा ऐसे आपके system of equations जहाँ पे आपको सॉल्यूशन मिले, चाहे वो यूनिक सॉल्यूशन हो मतलब वन सॉल्यूशन या फिर इनफाइनाइट सॉल्यूशन हो। तो ऐसी system of equations को कंसिस्टेंट system बोला जाता है जहाँ पे आपका सॉल्यूशन एग्जिस्ट करता हो, वेदर इट इज यूनिक और इनफाइनाइट। उसके बाद बेटा ऐसी system of equations जहाँ पे आपका सॉल्यूशन एग्जिस्ट नहीं करता उसको क्या बोला जाता है, इनकंसिस्टेंट system. तो इनकंसिस्टेंट मतलब नो सॉल्यूशन, कंसिस्टेंट मतलब solution, it can be unique solution और आपका इनफाइनाइट सॉल्यूशंस। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है बेटा, इस चैप्टर में जो हमको प्रॉब्लम्स करनी है ना वो सिर्फ और सिर्फ यूनिक सॉल्यूशन पे बेस्ड प्रॉब्लम्स ही करनी है, वही आपको Board exams में पूछी जाएँगी, ठीक है। तो अब बेटा हम लोग ना कुछ कंडीशंस के बारे में पढ़ेंगे कि कैसे हम लोग कैटेगराइज करते हैं कि कौन सा कंसिस्टेंट कब होगा, इनकंसिस्टेंट कब होगा, कब यूनिक सॉल्यूशन, कब इनफाइनाइट सॉल्यूशन, कैसे पता चलाएँगे। उससे पहले आप लोगों के सामने यहाँ पे आपको तीन equations दी हुई हैं इन थ्री वेरिएबल्स, है ना।
ये तीन लीनियर equations हैं इन थ्री वेरिएबल्स। अगर मैं आपको बोलूं कि यहाँ पे बेटा वेरिएबल्स कौन से इन्वॉल्व हैं, तो आप बोलोगे एक्स, वाई और जेड। अब अगर मैं आपको बोलूं कि बेटा इन equations को फटाफट से ना मैट्रिक्स फॉर्मेट में रिप्रेजेंट कर दो, तो आप लोग फटाफट से मैट्रिक्स फॉर्मेट में रिप्रेजेंट कैसे करोगे? आपको पता है कि जो कांस्टेंट है उससे कांस्टेंट मैट्रिक्स बनता है, वेरिएबल है ये रहा मेरा वेरिएबल मैट्रिक्स, और ये रहा मेरा जो राइट साइड पे कांस्टेंट्स है उससे बना हुआ मैट्रिक्स। अगर अब मैं इसको लिखना चाहूं बेटा, रिप्रेजेंट करना चाहूं इन system of linear equations को, तो कैसे रिप्रेजेंट कर सकता हूं? A x is equal to B, जहां पे ए क्या है आपका कांस्टेंट मैट्रिक्स, एक्स क्या है वेरिएबल मैट्रिक्स, और बी क्या है जो राइट साइड पे कांस्टेंट है उनसे बना हुआ मैट्रिक्स। एक्स और बी क्या है बेटा, यहाँ पे कॉलम मैट्रिक्स है। इस चीज का भी आप ध्यान रखना, यहां से भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन वो उठा के आपसे पूछ सकता है। अब आते हैं बेटा हम लोग केसेस पे। आपको समझ आ गया हमने कैसे रिप्रेजेंट किया। तो अगर क्वेश्चन आता है सबसे पहले हम उसको मैट्रिक्स फॉर्मेट में रिप्रेजेंट करेंगे, उसके बाद हम लोग क्या करेंगे बेटा, हम लोग चेक करते हैं, ए के ऊपर जाते हैं, ए मैट्रिक्स जो था ना कांस्टेंट मैट्रिक्स, उसका डिटर्मिनेंट चेक करते हैं। अगर उसका determinant not equal to zero आता है, कहने का मतलब है कि अगर आपका ए मैट्रिक्स नॉन सिंगुलर होता है, नॉन सिंगुलर होता है बेटा, तो ऑब्वियस सी बात है उसका इनवर्स एग्जिस्ट करेगा। ये चीज हम लोग पिछले क्लास में पढ़कर आए हैं, पिछले लेक्चर में पढ़कर आए हैं। अब देखो मैं क्या कार्यक्रम कर रहा हूं, x is equal to B, यही था आपका रिप्रेजेंटेशन मैट्रिक्स फॉर्मेट में। मैंने दोनों साइड पे क्या किया, ए इनवर्स से प्री मल्टीप्लाई कर दिया। ए इनवर्स इंटू ए क्या हो जाएगा बेटा, आई, आई इंटू एक्स क्या हो जाएगा, एक्स। तो आपने देखा कि आप वेरिएबल मैट्रिक्स को कैसे निकाल सकते हो, आप ए इनवर्स निकालोगे पहले और उसको बी से मल्टीप्लाई करोगे तो आपको वेरिएबल मैट्रिक्स मतलब वेरिएबल की वैल्यूज मिल जाएंगी। अब मेरे को एक बात बताओ बेटा, ए मैट्रिक्स अगर एग्जिस्ट करता है तो ये यूनिक होता है क्या? यूनिक होता है तो मतलब जो यहां पर आपकी एक्स वाई जेड की वैल्यू आएंगी, या फिर अगर दो equation है दो वेरिएबल में एक्स वाई की वैल्यू आएंगी वो यूनिक होंगी। यूनिक होंगी तो मतलब यूनिक सॉल्यूशन वाला केस, मतलब कंसिस्टेंट system. तो यही चीज यहां पर लिखी हुई है, this matrix equation provides unique solution for the given system of equation as inverse of the matrix is unique. This method of solving system of equations is known as matrix method. तो ये टर्म भी यूज हो सकती है कि भाई मैट्रिक्स मेथड से आप इस पर्टिकुलर system of equation को सॉल्व करके दिखाओ। तो अभी तक हमने क्या सीखा बेटा, हमने पहले देखा कि अगर हमको system of equations दी जाती हैं तो हम उसको सबसे पहले मैट्रिक्स फॉर्मेट में क्या करेंगे, आराम से लिख लेंगे। फिर हम जाएंगे ए मैट्रिक्स के पास, हम लोग ए मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट निकालेंगे। अगर हमारा determinant not equal to zero आता है, मतलब नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है, तो वहां पे हम लोग कैसे निकाल सकते हैं अपने वेरिएबल मैट्रिक्स को, ए इनवर्स इंटू बी। और ये क्यों यूनिक सॉल्यूशन वाला केस है, क्योंकि आपका ए इनवर्स भी यूनिक होता है। तो ये क्या है बेटा, ये केस है कंसिस्टेंट system जहां पे आपको यूनिक सॉल्यूशंस मिल रहे हैं।
चलो अब जाते हैं बेटा केस टू पे, और प्रॉब्लम आपको केस वन से ही पूछी जाएगी। केस टू की कंडीशंस आपको पता होनी चाहिए। ये कंडीशंस ऑब्जेक्टिव फॉर्मेट में आप लोगों से पूछी जा सकती है या फिर घुमा के कुछ चीजें पूछी जा सकती हैं, तो ध्यान से समझना। एक बार ही हमने देख लिया कि भाई जो मैट्रिक्स ए था उसका डिटर्मिनेंट हमारा नॉट इक्वल टू जीरो आया। अगर जीरो आ जाए तो मतलब सिंगुलर मैट्रिक्स वाला केस हो तो क्या करते हैं, अगर बेटा ऐसा आ जाए तो आपको ना adjoint of A into B निकालना है। क्या निकालना है बेटा? Adjoint of A into B, ठीक है। अब बेटा अगर आपका adjoint of A into B not equal to zero आ जाए, समझ रहे हो, adjoint of A into B not equal to zero, यहां पे जीरो का मतलब नल मैट्रिक्स है, इतना ध्यान रखना प्लीज, ठीक है। नल मैट्रिक्स है, अगर ऐसा केस आ जाता है नॉट इक्वल टू वाला तो मतलब वो आपका इनकंसिस्टेंट वाला केस है, मतलब वहां पे सॉल्यूशन एग्जिस्ट नहीं करेंगे। तो जब आपका डिटर्मिनेंट जीरो होगा वहां पे आप क्या करोगे, एडजॉइंट ए इंटू बी निकालोगे। अगर वो आपको नल मैट्रिक्स के बराबर नहीं दिखता है तो मतलब वो इनकंसिस्टेंट system वाला केस है, मतलब वहां पे आपके सॉल्यूशन एग्जिस्ट नहीं करेंगे। और अगर adjoint of A into B null matrix के बराबर आ जाता है तो यहां पर बेटा या तो आपका कंसिस्टेंट भी हो सकता है, इनकंसिस्टेंट भी हो सकता है। कंसिस्टेंट में कौन सा केस चलेगा इस बार, इनफाइनाइट सॉल्यूशन वाला, क्योंकि यूनिक सॉल्यूशन वाला हम लोग ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। तो अगर ये कंडीशन आती है तो आप डेड श्योर हो सकते हो कि भाई ये इनकंसिस्टेंट system है, यहां पे सॉल्यूशन नहीं है। और यहां पे अगर आपका इक्वल टू नल मैट्रिक्स आता है तो आपका केस इनकंसिस्टेंट system भी हो सकता है, कंसिस्टेंट system भी हो सकता है। कंसिस्टेंट system में इनफाइनाइट केस होगा, इनफाइनाइट सॉल्यूशन वाला, और इनकंसिस्टेंट में आपको पता है नो सॉल्यूशन। क्लियर है? तो ऐसे हम लोग बेटा चेक करेंगे। अब इस पे ना बेस्ड एक प्रॉब्लम करते हैं। जैसे मैंने आपको बोला कि यूनिक सॉल्यूशन पे बेस्ड ही आपको प्रॉब्लम्स पूछी जाएंगी। तो यहां पर आपको system of equations दी हुई है। अब हमको यहां पे बेटा क्या करना है, वेरिएबल्स की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। तो आपको सबसे पहले पता है, जैसे ही मैं देखूंगा सर आपने बताया था कि सबसे पहले इसको मैट्रिक्स फॉर्मेट में लिख लो, तो A X is equal to B, जहां पे ए क्या है बेटा टू फाइव थ्री टू से बना हुआ मैट्रिक्स, एक्स क्या है एक्स वाई होगा उसमें, और बी में क्या है बेटा वन सेवन। तो चलो फटाफट से यहां पे इसको लिख लेते हैं। तो ए मैट्रिक्स क्या है बेटा दो पांच तीन, और यहां आएगा बच्चों दो, और यहां पर क्या है वेरिएबल मैट्रिक्स, मतलब एक्स और वाई है मेरे वेरिएबल, और यहां पर आएगा बेटा राइट साइड में कॉन्स्टेंट्स, दैट इज वन और सेवन। अब आपको पता है यहां से अगर इस एक्स वाई वेरिएबल की वैल्यू निकालनी है तो हमने अभी कंडीशन निकाली थी कि जो एक्स होता है बेटा वो क्या है आपका ए इनवर्स इंटू बी। अब मुझे बता सकते हो कि ए इनवर्स कैसे निकाला जाता है? याद है पिछले ही लेक्चर में सिखाया है भाई, पिछले ही लेक्चर में सिखाया है आप लोगों को कि ए इनवर्स कैसे निकाला जाता है। ए इनवर्स के लिए सबसे पहले क्या निकालना पड़ेगा बेटा, एडजॉइंट ऑफ ए। क्या निकालना पड़ेगा, adjoint of A. Adjoint of A निकालना है इसका, इसका एडजॉइंट निकालना है बेटा।
टू बाय टू मैट्रिक्स का डायरेक्टली मैंने आपको बताया था एडजॉइंट कैसे निकालते हैं, रिजल्ट याद है। इन दोनों को रिप्लेस कर देते हैं, इन दोनों को इंटरचेंज कर देते हैं, दोनों जगह दो है इसलिए सेम दिखेगा, और इन दोनों के साथ क्या करते हैं, साइन का चेंज करते हैं, तो ये माइनस थ्री माइनस फाइव, ये आ गया बेटा मेरा एडजॉइंट ऑफ ए। क्या हो गया, एडजॉइंट ऑफ ए। अब बेटा यहां से अगर मेरे को ए इनवर्स तक पहुंचना है तो ए इनवर्स क्या होता था, adjoint of A divided by determinant of A. बोलो हाँ या ना। तो इसका डिटर्मिनेंट क्या है भैया जी, देख लेते हैं। और सबसे पहले हम लोगों को यहाँ पे डिटर्मिनेंट चेक करना था, यहाँ पर देख लेना क्योंकि जीरो के बराबर नहीं आ रहा इसलिए हम लोग प्रोसीड करें, ठीक है। और यही क्वेश्चंस हमको करने भी हैं, हमसे ऐसे टाइप के क्वेश्चंस ही पूछे जाएंगे यूनिक सॉल्यूशन वाले। तो डिटर्मिनेंट क्या है, सबसे पहले डिटर्मिनेंट चेक करना, फिर बताना कि देखो नॉन सिंगुलर केस है इसलिए हम लोग x is equal to A inverse B लगा रहे हैं, ठीक है। तो यहां पर आप लोगों का डिटर्मिनेंट क्या आ जाएगा, चार और माइनस पंद्रह, दैट इज माइनस ग्यारह। तो भैया जी यहाँ पे माइनस ग्यारह से डिवाइड कर दोगे तो आपको मिल जाएगा क्या, माइनस दो बाय ग्यारह, पांच बाय ग्यारह, माइनस तीन बाय ग्यारह, दो बाय ग्यारह। अब इसको किससे मल्टीप्लाई करना है बेटा, वन सेवन से, ठीक है। अब इसको जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो आपको x और y की वैल्यू मिल जाएगी। देखो मैं आपको एक चीज निकाल के दिखा देता हूँ, दूसरी चीज आप निकाल लेना। Minus two into eleven, minus two by eleven हो जाएगा और ये हो जाएगा plus thirty five by eleven. So minus two plus thirty five is thirty three by eleven. Thirty three by eleven का मतलब होता है बेटा थ्री, ठीक है। तो x की वैल्यू आ जाएगी थ्री और y की वैल्यू भी चलो निकाल ही देते हैं, ठीक है। तो ये चीज हो गई है। अब इसके साथ लोगे माइनस तीन और प्लस चौदह, माइनस तीन प्लस चौदह इज ग्यारह, तो ग्यारह बाय ग्यारह इज वन। तो ये आपका आंसर आ गया x is equal to three, y is equal to one. देखो जैसे हमने, अब आप इसको ना एक बारी अगर जब एग्जाम में करते हो तो आप ना क्रॉस चेक भी कर सकते हो। आप इसको सॉल्व करना जानते ही हो, कैसे सॉल्व कर सकते हो, एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व कर सकते हो, सब्सटीट्यूशन से कर सकते हो, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से कर सकते हो। तो एक बारी हम लोग चेक भी कर लेते हैं बेटा, ताकि हमको समझ आ जाए कि कैलकुलेशन मिस्टेक तो नहीं हुई है, क्योंकि ये चीज़ जल्दी हो जाएगी। तो आप क्या करोगे बेटा, इसको एक काम करो तीन से मल्टीप्लाई कर दो, इसको दो से मल्टीप्लाई कर दो, तो ये वाली equation बन जाएगी आपकी six x plus fifteen y is equal to three और ये हो जाएगा six x plus four y is equal to fourteen. तो माइनस करोगे जब आप बेटा तो ये खत्म, ये हो जाएगा आपका ग्यारह वाई इज इक्वल टू तीन माइनस चौदह, दैट इज माइनस ग्यारह, माइनस ग्यारह। तो y की वैल्यू बेटा माइनस वन आ रही है। यहाँ पर एक चीज़ ध्यान देनी पड़ेगी कि y की वैल्यू माइनस वन आ रही है, तो कुछ ना कुछ तो हम लोगों से गड़बड़ हुआ है, है ना। तो एक काम करते हैं, एक बार इस कैलकुलेशन को दोबारा से चेक कर लेते हैं, आप लोग भी प्लीज मेरे साथ चेक करो। सिक्स एक्स प्लस यहाँ हो जाएगा fifteen y is equal to three, six x plus four y is equal to fourteen, एकदम सही है बेटा। और यहाँ पे जब हमने माइनस किया तो इलेवन वाई और यहाँ पे ये चला जाएगा, तो यहाँ पे कहीं ना कहीं पे गड़बड़ी हुई है, माइनस टू बाई इलेवन। बेटा एक यहाँ पे तुमने बताया नहीं ना, देखो यहाँ पे टू बाई इलेवन ही लिख दिया, यहाँ पे माइनस टू बाई इलेवन होगा ना बच्चों, ठीक है, तो यहाँ से आ जाएगा आपका माइनस थ्री और ये हो जाएगा आपका क्या, माइनस फोर्टीन। तो ये तो माइनस सेवनटीन बाई इलेवन चला गया और यहाँ पर प्लस आएगा, देखो माइनस थ्री था ना, यहाँ पे प्लस थ्री बाई इलेवन हो जाएगा। देखो अब आपको आंसर मिल जाएगा। अब देख रहे हो आप लोग, ऐसे ही आप लोग एग्जाम टाइम पे भी प्लीज क्रॉस चेक कर लेना, क्योंकि मैट्रिक्स और determinants में कैलकुलेशन एरर होना बहुत ज्यादा ऑब्वियस है। हो सकता है कि कहीं पर भी आप लोगों का छोटा सा भी कंसंट्रेशन ब्रेक हुआ तो बेटा ऐसे कैलकुलेशन एरर हो सकता है, इसलिए प्लीज क्रॉस चेक जरूर कर लेना। क्लियर है? चलो आगे चलते हैं बेटा, एक और प्रॉब्लम को करते हैं। The sum of three numbers is six, ठीक है, the sum of three numbers is six. तो चलो पहली equation मेरी क्या हो गई बेटा, x plus y plus z is equal to six. ये वर्ड प्रॉब्लम है, पहले आपको equations बनानी पड़ेंगी। If we multiply third number by three, three z and add second number to it, ठीक है, y plus थ्री जेड, ठीक है, if we multiply third number by three कर दिया and add second number to it, we get eleven. चलो सेकंड equation ही बन गई बेटा। By adding first number and third numbers, x और z को ऐड करने पे मेरे को क्या मिलता है, we get double of the second number, that means two y. ठीक है, अब सबसे पहले इसको बेटा अपने तरीके से लिख लेते हैं। ठीक है, ये तीन equations थी, इसको अपन तरीके से लिख लेते हैं। पहले वाली चीज तरीके से लिखी गई है तो इसको ऐसे ही रहने दो। दूसरी वाली चीज क्या है बेटा, यहाँ पे लिख देते हैं, काम करते हैं zero x plus y plus three z is equal to eleven. तीसरे वाली equation को कैसे लिख सकता हूँ बेटा, x minus two y plus z is equal to zero. ठीक है, तो अब मेरा ए मैट्रिक्स क्या हो जाएगा बेटा, अगर मैं बात करूँ, सबसे पहले मेरे को देखना है कि वो सिंगुलर है या नहीं है। तो ए मैट्रिक्स क्या हो जाएगा, वन वन वन, कांस्टेंट से बना हुआ मैट्रिक्स होता है। यहां पर आएगा बेटा जीरो, यहां पर आएगा वन, यहां पर आएगा three, again one, minus two and one. इसका फटाफट से बेटा एक काम करो, डिटर्मिनेंट निकाल लो। डिटर्मिनेंट कैसे निकाल सकते हो, कॉलम वन के अलॉन्ग भी एक्सपैंड कर सकते हो, या फिर नहीं समझ आ रहा तो रो वन के अलॉन्ग भी एक्सपेंड कर लो, बहुत ज़्यादा टाइम में चेंज नहीं आएगा। मैं एक काम करता हूँ, कॉलम वन के अलॉन्ग क्या करता हूँ, एक्सपैंड कर लेता हूँ। तो एक काम करते हैं, वन को लेते हैं पहले, ठीक है, तो वन के साथ क्या आ जाएगा, वन इंटू वन, और ये हो जाएगा आपका माइनस सिक्स। तो one minus of minus six seven, तो वन के साथ आ जाएगा बेटा सेवन, ठीक है, ये जीरो वाली चीज खत्म, और फिर इस वन को पकड़ोगे और देखो बेटा plus minus plus minus plus minus plus minus plus, तो ये अगेन प्लस के साथ ही जाएगा। तो एक, अब इसको हटाऊंगा अगर मैं इसको और इसको हटाऊंगा तो एक इंटू तीन, तीन माइनस ऑफ एक, तीन माइनस ऑफ एक इज दो। तो देखो यहां पर ये नॉट इक्वल टू जीरो ही आ रहा है, तो मतलब आप इसमें ए एक्स, एक्स इनवर्स कैसे निकाल सक-, एक्स कैसे निकाल सकते हो बेटा, ए इनवर्स इंटू बी, ठीक है। तो आप इसमें वेरिएबल्स की वैल्यूज कैसे निकाल सकते हो, अगेन आप सेम कंडीशन लगाओगे ए इनवर्स बी। अब यहाँ पे बेटा ए इनवर्स निकालने में आपको मेहनत लगेगी, पहले आपको क्या निकालना पड़ेगा, एडजॉइंट ऑफ ए निकालना पड़ेगा, जो मैंने मैट्रिक्स अभी लिखा था। एडजॉइंट निकालोगे, फिर उसके डिटर्मिनेंट से क्या करोगे, डिवाइड करोगे, फिर जाके आपको ए इनवर्स मिलेगा, फिर आप बी से मल्टीप्लाई करोगे तो आपको एक्स, वाई और जेड की वैल्यूज मिलेंगी, ठीक है। तो बेटा ये जब प्रॉब्लम्स आएंगी तो ये बेटा छोटी प्रॉब्लम्स नहीं है, इसको प्लीज इसलिए बहुत तसल्ली से करना। और एक बारी अगर उस टाइम पे लग रहा है कि चेक करने का टाइम नहीं है तो एंड में टाइम बचा के ना प्लीज एक बारी अपनी वैल्यूज को क्रॉस चेक जरूर कर लेना। जैसे पिछले क्वेश्चन में मैंने दिखाया कि हमारी वैल्यूज इतनी खूबसूरत आ रही थी कि थ्री और वन आ गई, लेकिन एक्चुअली थ्री और माइनस वन आनी थी, ठीक है, थ्री और माइनस वन आनी थी, क्योंकि यहाँ पे हम लोगों ने जब माइनस ग्यारह से डिवाइड किया तो हमने यहाँ पे बेसिक सी कैलकुलेशन मिस्टेक कर दी थी, कैलकुलेशन एरर कर दिया था। तो इन सब चीज़ों का आप ध्यान रखोगे, ठीक है। बाकी गाइज आप लोगों का अगर चैप्टर पॉइंट ऑफ व्यू से, एनसीईआरटी पॉइंट ऑफ व्यू से मैं बात करूं, वो भी जो अपडेटेड पोर्शन है, अपडेटेड सिलेबस है, उसके हिसाब से determinants में इतना ही है। अब इस पे बेस्ड प्रॉब्लम्स हम लोगों को करनी है सबसे पहले तो, ठीक है। तो बहुत सारी टाइप की प्रॉब्लम्स हैं जो मैं आप लोगों के लिए लेकर आऊंगा। डेढ़ से दो घंटे का एक लेक्चर होगा, most probably again it will be a recorded lecture, जो आप देख लेना प्लीज, उसमें सारी की सारी इंपॉर्टेंट पीवाईक्यूज, इंपॉर्टेंट एग्जाम्पलर प्रॉब्लम्स को कवर कर दूंगा। तो ये पॉसिबल होगा तो बेटा मैं संडे वीकेंड पे ही डाल दूंगा, ठीक है। By Sunday I will upload this lecture. उसके साथ साथ बेटा determinants की कुछ एक्स्ट्रा कॉन्सेप्ट्स हैं जो मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में, ठीक है, कुछ एक्स्ट्रा कॉन्सेप्ट्स हैं बेटा जो मैंने आपको बताए थे। If you want to study this आपको कमेंट करना पड़ेगा बेटा। अगर आप लोग चाहते हो तो ही मैं यहाँ पर बेटा अपनी एनर्जी लगा के वीडियो बनाऊंगा आप लोगों के लिए। एंड मैं ऑलवेज इन हूँ, मैं टेंथ में भी जब इलेवेंथ नाइन्थ टेंथ में था फाउंडेशन क्लासेस को, ओलंपियाड्स को, मेरा हमेशा से एटीट्यूड ये रहा है अगर आप चाहते हो सीखना तो बेटा मैं आपको फिर किसी भी लेवल का सिखाऊंगा। लेकिन सबसे पहले हमने बेसिक कवर कर लिए जो आपके इंटरनल स्कूल exams के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे। अब इसके अलावा अगर आप चाहते हो कि सर जो एक्स्ट्रा चीज़ें डिलीट हो गई हैं अगर उसमें भी कुछ इंपॉर्टेंट पोर्शन है तो प्लीज़ कवर करवा दो, तो आप मेरे को बताना, मैं वो इंपॉर्टेंट पोर्शन आप लोगों के लिए कवर करवा दूंगा, ठीक है बेटा। तो इस लेक्चर को हम लोग इतना ही रखते हैं। Thank you so much. This is your mathematics mentor Gagan Makkar. और अगर वीडियोस पसंद आ रही हैं दोस्तों और आपको लग रहा है कि इस चैनल से आपको फ़ायदा हो रहा है तो अपने तीन चार दोस्तों को इस चैनल के बारे में और बताइए। और थोड़ा सा यार बढ़िया माहौल बनेगा ना जब कॉम्पिटिटिव, थोड़ा सा कंपटीशन होगा आपस में ही, बच्चे दिखेंगे यहाँ पर, और थोड़ा सा यार मोटिवेशन तो आता है, यू नो, जब लगता है कि यार हाँ मतलब बहुत बच्चों तक पहुंच रही है वीडियोस, लाइक कर रहे हैं बच्चे, कमेंट कर रहे हैं, तो मोटिवेशन मिलता है। तो अगर आपको लगता है कि सबसे पहले आपको फील करना है कि हाँ फ़ायदा हो रहा है, वीडियोस अच्छी हैं, कंटेंट अच्छा है, अगर आपको ऐसा लगता है तो ज़रूर कमेंट करना और बेटा लाइक करना और वीडियो को शेयर ज़रूर करना। Thank you so much guys, bye bye, take care.